जदयू की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक समाप्त हुई और बैठक समाप्त होने के बाद जदयू की मांग सामने आ गई। जदयू ने कई मांग को रखा है या फिर यूं कहें कि प्रस्ताव लाया जदयू के तमाम नेताओं ने कि भैया ये ये मेरा प्रस्ताव है, ये हमारी प्रस्ताव अब केंद्र सरकार को भी मानना पड़ेगा और ये हमारी मांग भी है। मांग पहले तो विशेष राज्य का दर्जा, विशेष पैकेज, झारखंड में जदयू चुनाव और Bihar nitish kumar के नेतृत्व में चुनाव लड़े 2025 में, इस तरह की मांग रखी गई और उस प्रस्ताव पर मोहर भी लग गया। मांग को अब कहा जा रहा है कि nitish kumar भाजपा के ऊपर दबाव बना रहे हैं। ये दबाव इसलिए भी कि nitish kumar को पता है कि अब भाजपा इस बार कमजोर स्थिति में है और अब यही मौका है, लोहा गर्म है, हथौड़ा मार दिया जाए और अगर अभी हथौड़ा नहीं मारा जाए तो फिर दिक्कत होगा। विशेष राज्य का दर्जा दीजिए और विशेष पैकेज दीजिए। साथ ही साथ ये तो राज्य के हित में हो गया, अब पार्टी हित में क्या होगा? पार्टी हित में यह होगा कि 2025 में nitish kumar के चेहरे पर एनडीए चुनाव लड़े और उसके बाद झारखंड विधानसभा में, झारखंड में जदयू संगठन के साथ, गठबंधन के साथ चुनाव लड़े। अब सवाल ये उठता है कि क्या भाजपा इन तमाम मांगों को मानेगी? विशेष राज्य का दर्जा भाजपा के लिए भी बेहतर है, क्योंकि अगर विशेष राज्य का दर्जा मिलता है या फिर विशेष पैकेज मिलता है तो विधानसभा में भाजपा को भी फायदा होगा। भाजपा भी उसे भजाएगी कि देखिए हमने, हमारी सरकार ने विशेष राज्य का दर्जा दे दिया या फिर विशेष पैकेज दे दिया, और उस सब विशेष पैकेज से Bihar का कितना भला होगा ये हम आने वाले समय में बताएंगे। लेकिन भजाने की बात जदयू भी भजाएगी। जदयू बताएगी कि हमारे पार्टी के शासनकाल में देखिए किस तरीके से Bihar को विशेष राज्य के दर्जे को लेकर हमने मांग उठाई है, उसके बाद विशेष पैकेज की मांग उठाई है। झारखंड में पार्टी चुनाव लड़ेगी तो ये तो पार्टी की बात हो गई, पार्टी हित की बात हो गई कि पार्टी, आ, किस तरीके से पार्टी का विस्तार हो। विधानसभा का चुनाव आ रहा है जहां एक तरफ सभी लोग कह रहे हैं कि जदयू खत्म हो गई, उस जदयू को अब किस तरीके से आगे बढ़ाया जाए। लोकसभा का प्रदर्शन बेहतर रहा, विधानसभा का प्रदर्शन इससे भी बेहतर होना चाहिए। जहां एक तरफ तमाम पार्टियां चुनाव हारी, वहीं जदयू की स्थिति बेहतर रही। 16 में से 12 सीट जीत कर आई, 17 में से भाजपा 12 जीत कर आई, 5 उनके हार गए। तो भाजपा से अगर तुलना किया जाए तो जदयू का रिकॉर्ड जो है वो काफी बेहतर है और कम वोटों से चुनाव भी उनके उम्मीदवार आ, आ रहे हैं। चाहे आप पूर्णिया की बात करें, चाहे आप कटिहार या किशनगंज की बात करें, उनके उम्मीदवार बहुत कम मार्जिन से चुनाव हारे हैं। लेकिन अगर आप बात करें तमाम उन जगहों की जहां पर भाजपा के उम्मीदवार हारे हैं, मार्जिन का, काफी अधिक है। उस पर चर्चा हो रही कि क्या करना है, किस तरीके से चीजों को देखना है। राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक समाप्त हुई और sanjay jha को कार्यकारी अध्यक्ष बना दिया गया। nitish kumar राष्ट्रीय अध्यक्ष बने रहेंगे, कार्यकारी अध्यक्ष sanjay jha रहेंगे, यानी कि तमाम पार्टियों के जो हित में फैसले होंगे वो sanjay jha अब लेंगे। और अब jdu Bihar के विशेष राज्य के दर्जे की मांग रख दी है। उसके बाद ये भी कह रही है कि देखिए, हम झारखंड में चुनाव लड़ना चाहते हैं और झारखंड में चुनाव हम उस स्थिति में लड़ना चाहते हैं कि गठबंधन पूरे देश में हो। Bihar में गठबंधन है, देश में है, हम सांसद से सपोर्ट कर रहे हैं आपको, हमारे विधायक हैं यहाँ पर, आपके विधायक हैं, गठबंधन से हम लोग यहाँ सरकार चला रहे हैं। उसी तरीके से झारखंड में भी हम चुनाव लड़ना चाहते हैं, गठबंधन के साथ चुनाव लड़ेंगे तो कुछ फायदा होगा। अब nitish kumar की क्या रणनीति है ये देखने वाली है, लेकिन उनकी रणनीति धीरे-धीरे अब ताश के पन्नों को खोल रही है और दिखा रही है कि nitish kumar कोई बड़ी रणनीति बना रहे हैं और उस रणनीति से भाजपा काफी नाराज होगी आने वाले समय में। बहरहाल इस खबर में इतना ही, बने रहे हमारे साथ और देखते रहें The India Top.